तो भाई आज गोदी मीडिया वाले जिस खबर की फिराक में सुबह से ही लगे हुए थे वो खबर गोदी मीडिया वालों को नहीं मिली। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं किसानों के रेल रोको आंदोलन के बारे में। गोदी मीडिया वाले इस फिराक में थे कि कहीं से भी छोटी मोटी कोई क्लिप सामने आ जाए और उसको लेकर के आपके सामने तोड़ मरोड़ करके ये कह के पेश किया जाए कि देखो भाई किसान जो है हमारे देश में कितनी हिंसा फैलाने का काम कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी गोदी मीडिया के हत्थे नहीं चढ़ा। इनफैक्ट आज जो भी तस्वीरें, जो भी वीडियो सामने आई किसानों की रेल रोको आंदोलन से, उन सारी की सारी तस्वीरों से पता चला कि आज एक पीसफुल प्रोटेस्ट किया गया है और शायद इसीलिए गोदी मीडिया वालों ने किसानों के रेल रोको प्रोटेस्ट को कवर करने का भी काम नहीं करा। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि गोदी मीडिया ने पूरे दिन क्या करा, बैठ के किस तरीके की टुच्ची खबरें, बेवकूफी भरी खबरें दिखाई। इसलिए बताऊंगा आपको ये बात क्योंकि आज एक बहुत बड़ी खबर हमारे देश में आई Unnao से, जहां पर तीन बच्चियों के साथ बहुत बुरे लेवल पे बर्बरता हुई। किस तरीके से गोदी मीडिया ने इस खबर को अवॉइड किया, इग्नोर करा, सिर्फ इसलिए क्योंकि Unnao उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश में yogi adityanath की सरकार है। लेकिन सवाल यहां पर सबसे बड़ा ये खड़ा होता है कि अगर उत्तर प्रदेश में इस तरीके से अवॉइड किया जाएगा खबरों को, इग्नोर किया जाएगा बड़ी न्यूज को, तो उत्तर प्रदेश की महिलाओं को इंसाफ आखिरकार कौन दिलाएगा? दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में, उस सेगमेंट में जहां पर हम लोग बात करते हैं कि आज सोशल मीडिया पे क्या चीज ट्रेंड कर रही है, जो चीजें सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रही हैं वो क्यों ट्रेंड कर रही हैं, कुछ बड़ी खबरें, बड़ी बातें जो गोदी मीडिया वाले आपको नहीं बताएंगे, लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताता हूं, उसके बारे में चर्चा करता हूं। और आज की जो बड़ी खबर है वो है Unnao से। यकीनन क्या हुआ Unnao में, किस तरीके से उसकी क्या क्या अपडेट्स हैं, ये तो आपको बताऊंगा ही, साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि गोदी मीडिया ने आखिरकार इस खबर को पूरे दिन कैसे अवॉइड किया और किस लेवल की टुच्ची और चाटुकारिता भरी खबरें आज पूरे दिन चलाई गई, लेकिन इस खबर को इग्नोर करके रखा गया। क्यों? क्योंकि yogi adityanath का सो कॉल्ड राम राज्य है उत्तर प्रदेश में। आपको पता है जब ये खबर Unnao की मैं पढ़ रहा था आज, इनफैक्ट जब मैं वीडियो भी बनानी शुरू कर रहा था तो दो से तीन बार मुझे इस वीडियो का रीटेक करना पड़ा, क्योंकि Unnao को बार बार मैं हाथरस बोलने का काम कर रहा था। और क्यों ना करता, क्योंकि जब मैंने Unnao की इस खबर को पढ़ा मुझे लिटरली ऐसा लगा कि जैसे मैं हाथरस वाली खबर पढ़ रहा हूं। जब मैंने हाथरस वाली खबर को पढ़ा था ना, तभी भी मेरे साथ ऐसा ही हुआ था, मुझे लग रहा था कि मैं Unnao की पिछली बार वाली खबर पढ़ रहा हूं, क्योंकि ये सारी की सारी घटनाएं लगभग एक जैसी हैं। उत्तर प्रदेश में हर थोड़े दिनों में एक जैसी घटना सामने आती है। अगर ये yogi adityanath की सरकार का एक फेलियर नहीं है तो भला और क्या है। सोशल मीडिया पे आज क्या चीजें ट्रेंड करी थी इसके बारे में बात ही नहीं करूंगा। पता है क्यों? क्योंकि सोशल मीडिया पे आज निहायती बेवकूफी भरी और यूजलेस चीजें ट्रेंड कर रही थी। जहां पर Unnao में इतनी बड़ी काम हो गई, इतना बड़ा कांड हो गया, इतनी बड़ी केस हो गया, वहीं दूसरी तरफ सोशल मीडिया पे आज आईपीएल ट्रेंड कर रहा था पूरे दिन। इनफैक्ट सोशल मीडिया पे एक ट्रेंड चल रहा है जिसका नाम है श्वेता, जहां पर किसी महिला की एक रैंडम ऑडियो क्लिप है जो कि लीक हो गई है जूम कॉल के ऊपर, उसी के ऊपर बातें चली जा रही है, उसी को ट्रेंड चलाया जा रहा है। और बीजेपी वाले लोग जो हैं, IT cell जो है, वो इसी में ही खुश है, क्योंकि उनको पता है कि अगर ये सब ट्रेंड्स नहीं चलेंगे तो शायद यहां पर उन्नाव के बारे में बात होनी शुरू हो जाएगी। उन्नाव के बारे में बात होगी तो भारतीय जनता पार्टी के लिए इससे बुरी खबर और कुछ नहीं होगी। तो सोशल मीडिया के ट्रेंड्स निहायत ही बेवकूफी भरे, लेकिन देश की जो खबर थी आज वो थी उन्नाव के बारे में। तो सबसे पहले आपको जरा बता देना चाहता हूं कि उन्नाव की खबर का अभी का अपडेट क्या है। ट्रेंड्स के बारे में आज ज्यादा बात नहीं करेंगे, बड़ी खबरों के बारे में ही बात करेंगे। उन्नाव का अभी का अपडेट, ये एक न्यूज है, आर्टिकल पढ़ के आपको बता देता हूं। उन्नाव की खबर में अभी का जो अपडेट है वो ये कि जो पीड़ित परिवार है, जो माँ बाप है उन बच्चियों के, उनको थाने में ले जाकर के पुलिस ने बिठा लिया है और उनसे पूछताछ करने का काम कर रही है। ठीक वैसा ही है जैसा कि हाथरस केस में भी हुआ था, ये ठीक वैसा ही है जैसे कि उससे पहले जो कुलदीप सिंह सेंगर वाला मामला था उसमें भी पिता के साथ किया गया था। हो सकता है थोड़ी देर में ये खबर भी आए कि जो पिता है इस केस में भी उसकी पिटाई कर दी जाए या फिर माता की पिटाई कर दी जाए, ऐसा फिर से आपको देखने को यकीनन मिल सकता है। ऐसे में जो बड़े सवाल होते हैं एक बार खड़े होते हैं, एक बार आपके सामने रख देना चाहता हूं। सबसे पहला सवाल बड़ा ये खड़ा होता है कि आखिरकार smriti irani इस टाइम पे कहां है? डेफिनेटली smriti irani से एक प्रश्न किया जाना चाहिए, क्योंकि वो हमारे देश की महिला और बाल विकास मंत्री हैं। वो हमारे देश में ऐसे मंत्रालय पे बैठी हुई हैं जहां पर महिलाओं के ऊपर जिनको काम करना चाहिए, और जब काम नहीं करती तो एटलीस्ट बात तो करनी ही करनी चाहिए। तो कहां है आज की डेट में smriti irani? और इससे भी बड़ा बड़ी बात यह कि smriti irani उत्तर प्रदेश से सांसद भी हैं। एक smriti irani जब सरकार नहीं थी इन लोगों की, उस टाइम पे गला फाड़ फाड़ के न्याय की आवाजें उठाती थी महिलाओं के लिए। कहां है आज वो smriti irani? डबल इंजन की सरकार की बात होती थी, ये सवाल भी खड़ा होता है। मोदी कहते थे कि उत्तर प्रदेश को डबल इंजन की सरकार चाहिए, डबल इंजन की सरकार चाहिए, डबल इंजन की सरकार मिलेगी। तो आखिरकार कहां है आज वो डबल इंजन की सरकार, जब महिलाओं के साथ उत्तर प्रदेश में इस तरीके की हरकतें हर महीने हर 10-15 दिन बाद एक बड़ी खबर हमारे को कोई ना कोई देखने को मिल जाती है। ऐसे ही कुछ सवाल हैं जो मैं यकीनन आज इस वीडियो के माध्यम से पूछना चाहता हूं, और ये भी चाहता हूं कि आप भी इन सब सवालों को इस वीडियो को शेयर कर करके सरकार तक पहुंचाने का काम जरूर करें, जिससे सरकार एटलीस्ट आंसरेबल तो इन चीजों पे। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार आज गोदी मीडिया ने पूरे दिन क्या-क्या खबरें चलाई, कितनी बड़ी-बड़ी भयंकर भयंकर खबरें चलाई। सबसे पहले आपको बताता हूं कि उन्नाव केस के ऊपर, ये मैं साढ़े पांच बजे तक की बात कर रहा हूं, जो मैंने अपना पूरा डेटा निकाला है साढ़े पांच बजे तक का। तो उन्नाव केस के ऊपर गोदी मीडिया के किस किस चैनल पे कितने मिनट की, कितने सेकंडों की या फिर कितनी खबर आई आज उन्नाव के बारे में गोदी मीडिया के ऊपर, सबसे पहले आपको ये बता देता हूं। आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाना चाहूंगा मिनट्स और सेकंड्स। zee news पर पांच मिनट सैंतीस सेकंड की खबर Unnao के बारे में। सोचिए, इतनी बड़ी बर्बरता, इतना बड़ा कांड हो गया Unnao में और सिर्फ पांच मिनट मिनट सैंतीस सेकंड की खबर, कोई भी बड़ी डिबेट नहीं। उसके बाद न्यूज 18 पे जीरो मिनट जीरो सेकंड, जी हां, न्यूज 18 पे एक भी खबर Unnao के बारे में आज सुबह से नहीं दिखाई गई। उसके बाद उसके आगे देखिए जरा न्यूज नेशन पे कितनी देर की खबर दिखाई गई, दो मिनट अड़तीस सेकंड। जी हिंदुस्तान दो मिनट बत्तीस सेकंड, republic bharat पांच मिनट तैंतीस सेकंड, abp news तीन मिनट बारह सेकंड। और अभी तक एक भी बड़ी डिबेट इन चीजों पे नहीं हुई है। इसी के साथ मैं आपको यह दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार किन चीजों पे आज पूरे दिन न्यूज चलाई गई, किन पे इस टाइम पे डिबेट्स भी चलाई जा रही। तो देखिए amish devgan की ये डिबेट, जहां पर Unnao में इतना बड़ा केस हो गया, इतनी बड़ी बात हो गई है, वहीं amish devgan पता है क्या शो चला रहा है, राम नाम से होगा परिवर्तन क्वेश्चन मार्क, ये शो चलाया जा रहा है। अभी भी amish devgan जो है इतने बड़ी बात के बाद भी, इतनी बड़ी खबर के बाद भी हिंदू मुसलमान करने का काम कर रहा है प्राइम टाइम पे। वहीं दूसरी तरफ आज abp news पे पूरे दिन क्या चलाया गया, जरा देखिए अपनी स्क्रीन पे एक बार। कपिल मुनि के आश्रम में अमित शाह, आज अमित शाह का बंगाल का दौरा था, तो कपिल मुनि के आश्रम में अमित शाह। उसके बाद गिरिराज सिंह ने राहुल पर कसा तंज, बीजेपी का एजेंट बोले जाने पे जगदीप धनखड़ का रिएक्शन। उसी के अलावा नॉर्थ ईस्ट को पीएम मोदी की सौगात, abp news पे ये खबरें चलाई गई। उसी के साथ जी पे क्या चल रहा था, बंगाल में रण का गुरुवार। इसी के साथ आगे जी हिंदुस्तान पे क्या चल रहा था एक बार देख लीजिए, कांग्रेस पर भारी राहुल का अल्प ज्ञान। उसके आगे देखिए जरा एक बार zee news पे क्या चल रहा था, ताल ठोक के पे गोदी बॉलीवुड चाहती है कांग्रेस। आगे जी हिंदुस्तान दिखाना चाहूंगा आपको, बंगाली भोज का स्वाद अमित शाह के साथ। उसके आगे जी हिंदुस्तान पे फिर से किसानों ने रेलवे ट्रैक पर किया कब्जा, किसानों की न्यूज दिखाई गई लेकिन एक नेगेटिव तरीके से। फिर से जी हिंदुस्तान वाले शाह के दौरे से बिलबिलाई ममता। उसके आगे फिर से जी हिंदुस्तान पे शाह ने भारत सेवा आश्रम संघ में की पूजा अर्चना। उसके बाद फिर से आगे दीदी के द्वार शाह की हुनकार। उसके आगे फिर से न्यूज 18 इंडिया पे गंगा सागर में अमित शाह। उसके आगे फिर से न्यूज 18 इंडिया पे मोदी की खबर, जहां पर असम को पीएम मोदी की सौगात। उसके आगे फिर से अमित शाह की खबर, सबका साथ सबका विकास। फिर से अमित शाह की एक और न्यूज चलाई गई जहां पर जिसका नाम था अब की बार परिवर्तन की बयार। वहीं republic bharat पे भी इसी तरीके की खबरें चलाई जा रही थी सुबह से लेकर के शाम तक, जहां पर अमित शाह के दौरे के बारे में रिपीट मोड में बताया जा रहा था कि देखिए भाई अमित शाह जो है बंगाल गए हुए हैं और कहां कहां क्या क्या कर रहे हैं, उसकी छोटी छोटी अपडेट भी आज दी गई। यानी कि पूरे दिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की चाटुकारिता करने का काम किया गया रादर देन शोइंग असली न्यूज जो कि Unnao में उन बच्चियों के साथ हुआ। लेकिन सवाल वही और बार बार पूछूंगा मैं डेफिनेटली कि आखिरकार अगर यही सब चलता रहा तो उत्तर प्रदेश की महिलाओं के इंसाफ की आवाज कौन उठाएगा? जब भी उत्तर प्रदेश की महिलाओं के साथ कुछ भी गलत होगा तो उसके बारे में बातचीत कौन करेगा, सवाल कौन पूछेगा, उनको इंसाफ कौन दिलाएगा? क्या उत्तर प्रदेश की महिलाएं इंसाफ भी डिजर्व नहीं करती है? क्योंकि जो सेट फॉर्मेट चल रहा है उससे तो कुछ ऐसा ही लगता है कि भाई उत्तर प्रदेश की महिलाएं हैं, इनको इंसाफ क्या देना है, कोई फर्क नहीं पड़ता, इनको जो है मरने दो एक तरफ। अब अगर चाहते हैं कि Unnao की उन बच्चियों को इंसाफ मिले, उन तीन बच्चियों के साथ जिनके साथ बर्बरता हुई है उनको इंसाफ मिले, तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा और इस सवाल को जरूर पूछिए कि आखिरकार यूपी की महिलाओं को या फिर जितने भी राज्यों में बीजेपी की सरकार है वहां की महिलाओं को इंसाफ कौन दिलाएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।